हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से इस पर्टिकुलर वीडियो में। टेस्ट नंबर थ्री देखेंगे UPPSC BEO की हमारी टेस्ट सीरीज का। 22 मार्च को जो लोग एग्जाम देने जा रहे हैं उनको बहुत बहुत शुभकामनाएँ हैं और आप लोग अभी भी अपनी प्रिपरेशन बिल्कुल जारी रखिए, फेस्टिवल भी बनाइए, प्रिपरेशन भी जारी रखिए। यहाँ पर अगर आप अभी भी हमारी जो है टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं UPPSC मेंस की तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। अभी भी एक ग्रुप ओपन है UPPSC 2020 का प्रीलिम्स का जो बैच है वो आज 5 मार्च 2020 से शुरू हो रहा है क्रैश कोर्स के फॉर्म में। आप चाहें तो उसे ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप 2019 प्री नहीं क्लियर कर पाए हैं तो। ये देख लेते हैं हम लोग ये क्वेश्चन, मैथ्स और रीजनिंग क्वेश्चन इस वीडियो के एंड में डिस्कस किए जाएंगे। हम लोग जीएस के क्वेश्चन देखना यहाँ पर शुरू करते हैं। पहला हमारा जीएस का क्वेश्चन है, which among the following is not a folk dance of Uttar Pradesh. Uttar Pradesh का लोक नृत्य कौन सा नहीं है? जब भी आप क्वेश्चन पढ़ें ये देखें कि कौन सा है या फिर कौन सा नहीं है पूछ रहा है, इसमें पूछ रहा है कौन सा नहीं है। मुरिया जो है ये छत्तीसगढ़ का लोक नृत्य है तो ये उत्तर प्रदेश का हो ही नहीं सकता है। चरकुला जो है, धुरिया, कर्मा, ये सारे हैं उत्तर प्रदेश के। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट है। कहाँ कहाँ पर होते हैं ये भी जरूर एक बार देख लीजिएगा यहाँ पर, जैसे चरकुला ब्रज रीजन में। उत्तर प्रदेश के जीके में उत्तर प्रदेश का कल्चर, उत्तर प्रदेश का टूरिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है। पेड ग्रुप वालों को अपने टूरिज्म का वीडियो दे रखा है और उनको यूपी जीके की पीडीएफ मिली हुई है जिसमें उनको आर्ट एंड कल्चर पर फोकस करना है, यूपी के आर्ट एंड कल्चर पर। अब इसमें बताना है कौन सा पेयर सही सुमेलित नहीं है। एक बार फिर से यहाँ पर नहीं पूछ रहा है तो अगर हमको तीन करेक्ट पता है तो हम इसको कर लेंगे। जैसे कि देवा मेला जो है बाराबंकी में होता है, बिल्कुल सही है। कर्मा मेला जो है ये गलत मिला हुआ है, कर्मा मेला जो है मथुरा में नहीं होता है, ये सोनभद्र और मिर्ज़ापुर रीजन में होता है। पहली चीज़ सोनभद्र और मिर्ज़ापुर में। और इसको कौन लोग मनाते हैं कर्मा को? कर्मा को मनाते हैं खरबाद नाम के आदिवासी, खरवाद ट्राइबल्स के द्वारा ये मनाया जाता है। ये यहाँ पर हमारा सही आंसर है। बाकी आला जो है महोबा में होता है। थोड़ा भी आपको उत्तर प्रदेश पता है तो आपको पता होगा आला का आया जाता है महोबा की तरफ से, बुंदेलखंड में महोबा। और कजरी जो है ये मिर्ज़ापुर का है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट है। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आल्हा और उदल जो थे, दो लड़ैया जिनको बोलते हैं महोबा के, ये किस शासक के जो है सोल्जर्स या फिर कमांडर्स थे, ये बताइए। अगला क्वेश्चन है हमारा कि जौनपुर की स्थापना किसने की थी? तो जौनपुर की स्थापना की थी फिरोज शाह तुगलक, यहाँ पर करेक्ट आंसर है। फिरोज शाह तुगलक ने इसकी स्थापना करी थी। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि जूना खान के नाम से किसे जानते थे? जूना खान। और एक और चीज़ जौनपुर के संबंध में पूछी जा चुकी है यूपी जीके में ही कि इसको क्या बोलते थे, इसका जैसे शहरों को नाम दिया जाता था तो जौनपुर को क्या बोला जाता था? जौनपुर को शिराज ऑफ इंडिया बोला जाता था, शिराज हिंद बोलते थे, ये भी याद रख सकते हैं। जौनपुर का अटाला मस्जिद जो है, इससे लगातार एक दो बार क्वेश्चन आ रहे हैं।
अटाला मस्जिद की नींव वैसे तो फिरोज शाह तुगलक ने रखी थी फाउंडेशन की अगर हम बात करें, लेकिन ये शर्की वंश के शासकों ने कंप्लीट करवाया था। इब्राहिम शर्की जो है उसने इसको कंप्लीट करवाया था, इब्राहिम शर्की। और कब कंप्लीट करवाया था इसको? अटाला को। अटाला मस्जिद करीब कंप्लीट हुआ था 1376 में। इसकी क्रोनोलॉजी भी आ सकती है दूसरे मॉन्यूमेंट के साथ। सैयद सलार की दरगाह कहाँ पर है? ये भी यूपी जीके का क्वेश्चन। सैयद सलार दरगाह है बहराइच में, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है कि when was Urdu accepted as the second language of the state of Uttar Pradesh? ये आ चुका है यूपी पुलिस में एक बार, यूपी ट्रिपल एस सी में, इसमें भी आ सकता है। तो उन्नीस सौ नवासी है, यहाँ पर सेकंड लैंग्वेज के रूप में उत्तर प्रदेश में उर्दू को अपनाया गया था उन्नीस सौ नवासी में। अगला क्वेश्चन है कि choose the correct option among the following. पहला पहला स्टेटमेंट है यहाँ पर basically Pratihara were the pattern of knowledge and science, यानी कि वो ज्ञान विज्ञान या फिर ज्ञान विज्ञान से जुड़े लोगों के संरक्षक थे। और दूसरा है महान संस्कृत कवि राजशेखर धर्मपाल के दरबार में थे। पहला स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है, लेकिन सेकंड हो जाएगा इनकरेक्ट, क्योंकि धर्मपाल के दरबार में नहीं थे राजशेखर, राजशेखर थे महेंद्रपाल के दरबार में। महेंद्रपाल, महेंद्रपाल। अगला क्वेश्चन है हमारा कि राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक दंतीदुर्ग था। ये हमारा पहला स्टेटमेंट इस क्वेश्चन का 27 का। और दूसरा है दंतीदुर्ग ने मान्यखेत या मलखेड़ को अपनी राजधानी बनाया। पहला स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, राष्ट्रकूट वंश की स्थापना दंतीदुर्ग नाम से के शासक ने की थी, लेकिन ये मान्यखेत या मालखेड़ को राजधानी दंतीदुर्ग ने नहीं बनाया था, अमोघ वर्ष ने बनाया था। अमोघ वर्ष प्रथम ने, अमोघ वर्ष फर्स्ट ने। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही हो जाएगा केवल एक, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन भी दो स्टेटमेंट वाला है, इसमें करेक्ट आपको चूज करना है। पहला क्वेश्चन है Rashtrakuta kingdom was restored by Indra third. Rashtrakuta वंश की पुनर्स्थापना इंद्र तृतीय ने की थी। ध्यान रखिएगा यहाँ पर पुनर्स्थापना की बात हो रही है, स्थापना या फिर इस्टेब्लिशमेंट की नहीं है। तो पहला स्टेटमेंट यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा। सेकंड भी सही है, इंद्र तृतीय ने, इंद्र तृतीय अपने समय का शक्तिशाली राजा था। इंद्र तृतीय ने महिपाल को हराया था, महिपाल इसी को हरा करके रिजरेक्ट किया था अपने राष्ट्रकूट किंगडम को। महिपाल को हराया था 915 एडी में। यहाँ पर सही हो जाएगा बोथ, सी सही है यहाँ पर, दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है हमारा choose the incorrect statement. Incorrect चुनना है। पहला है अमोघ वर्ष ने चौसठ वर्ष शासन किया। दूसरा है कि कृष्ण तृतीय राष्ट्रकूट शासकों के अंतिम प्रतिभाशाली या फिर प्रभावशाली शासक थे। इंद्र तृतीय ने चोल राजा परांतक प्रथम को हराया था और कृष्ण तृतीय ने रामेश्वरम में एक विजय स्तंभ बनवाया था। इसमें गलत हमको चुनना है, यानी तीन सही होंगे एक गलत होगा। तो पहला वाला सही है अमोघ वर्ष वाला, इंद्र तृतीय ने चोल राजा परांतक को परांतक प्रथम को हराया था, ये गलत है यहाँ पर। परांतक प्रथम को कृष्ण तृतीय ने हराया था, ठीक है, ये वाला हमारा सही है, ये वाला रॉन्ग है। बाकी कृष्ण तृतीय ने विक्ट्री पिलर बनवाया था रामेश्वरम में, सही है। और कृष्ण तृतीय लास्ट सिग्निफिकेंट रूलर था राष्ट्रकूट वंश का, ये भी सही है। तो थ्री यहाँ पर इनकरेक्ट है, बाकी तीनों करेक्ट हैं। अगला है तीसवां क्वेश्चन, जो फ़ेमस शिव टेंपल है एलोरा में, रॉक कट टेंपल है वो बेसिकली सबसे उत्कृष्ट रॉक रॉक कट टेंपल है पूरे इंडिया का। ये राष्ट्रकूट शासक ने बनवाया। और दूसरा स्टेटमेंट है, उस शासक का नाम लिखा हुआ है कि the temple was built by Krishna Pratham. तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर आपके सही है, याद कर लीजिए। कृष्ण प्रथम ने आठवीं शताब्दी में इसको बनवाया था, एलोरा का शैव टेंपल, रॉक कट टेंपल। यहाँ पर सही हो जाएगा बोथ, यानी कि सी, दोनों दोनों ही यहाँ पर सही हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रकूट शासक केवल शैव और वैष्णव मत के संरक्षक थे, ठीक है, वैष्णव मत या संप्रदाय के संरक्षक थे, उनके राज में मुसलमानों को बसने की अनुमति नहीं थी। इसमें से बताना है जो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है। तो पहला तो इनकरेक्ट हो गया क्योंकि केवल शैव और वैष्णव मत के नहीं थे, इन्होंने सबको सपोर्ट किया, बौद्धिज्म, जैनिज्म और हिंदुइज्म को भी, मुस्लिम शासक को मतलब सॉरी मुस्लिम नागरिकों को भी कोई ऐसा उत्पीड़न इनके द्वारा नहीं दिया गया था। मुसलमानों को बसने की अनुमति बिल्कुल थी, मुसलमानों ने अपने बसाए थे, आ, मतलब अपनी कम्युनिटी बसाई थी कोस्टल एरियाज में, तो ये भी गलत हो गया। यहाँ पर सही हो जाएगा कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है कि पुष्पीय पौधों का वर्गीकरण किस शाखा में होता है? फ्लावरिंग प्लांट्स को हम किस में अरेंज करेंगे? तो हम लोग करेंगे फेनरोगेम्स में, option number B, phanerogams. From which part of the plant is turmeric obtained? Turmeric किससे ऑब्टेन की जाती है? राइजोम से। राइजोम क्या है? राइजोम स्टेम होता है। तो यहाँ पर क्या सही हो जाएगा हमारा? डी यहाँ पर सही है। जिनको जिन्होंने रूट लगाया उनका गलत है, ये ध्यान कर लीजिए, आ सकता है एग्जाम में, चाहे मैचिंग फॉर्म में, चाहे चूज द करेक्ट फॉर्म में, कैसे भी। अगला क्वेश्चन है हमारा कि मोस्ट एक्टिव लाइट कौन सी है फोटोसिंथेसिस के लिए? तो ये रेड लाइट होगी, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही होगा बी, रेड लाइट। अगला क्वेश्चन है कि animals live on the sea level, sea level पर रहने वाले एनिमल्स को क्या कहते हैं? फना को ये हम लोग कहते हैं बेंथोस, वैसे तो कहते हैं, लेकिन बेंथोस नहीं दिया है तो बेंथिक सही होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि animals which warm blood, animals with warm blood are those who keep their body temperature dash. गर्म रुधिर वाले जंतु वे होते हैं जो अपने शरीर के तापक्रम को हमेशा एक सा बनाए रखते हैं, ठीक है, मेंटेन करके चलते हैं। ये एक सा बनाए रखना जो है एक इनकरेक्ट टर्म भी हो सकता है, यहाँ पर इंग्लिश की तरफ जाएंगे, मेंटेन कर कर। मेंटेन करने का मतलब है कि अगर कोई ऑर्गेनिज्म है उसको अपना सैंतीस डिग्री मेंटेन करने को चलना है, फॉर एग्जांपल ह्यूमंस, अब बाहर अगर अड़तालीस डिग्री है तो ऐसा नहीं होता है कि उनका इंटरनल टेम्परेचर अड़तालीस से सैंतालीस पहुंच जाता है, ऐसा नहीं होता है क्योंकि बॉडी ऐसा नहीं होने देती है। होम्योस्टेसिस काम करती है हमारे यहाँ पर, मतलब हमारी बॉडी पर, तो हम लोग वार्म ब्लडेड एनिमल हैं। वहीं कीड़े मकोड़े क्या होते हैं, वो अपना इंटर, इंटरनल टेम्परेचर जो है चेंज कर लेते हैं बाहर के एटमॉस्फेयर के हिसाब से, मतलब जैसे बाहर होता है वैसे ही अंदर कर लेते हैं और काफ़ी नुकसान भी पहुंच जाता है उनको। उससे बचने के लिए वो एक्सटर्नल तरीके अपनाते हैं। एक्सटर्नल तरीके का क्या मतलब हो गया, एस्टिवेशन फेज में चले जाते हैं, हाइबरनेशन फेज में चले जाते हैं ठंडियों में। ये बाहरी तरीके हैं उनके टेम्परेचर मेंटेन करने के। उनकी बॉडी में उतना मेटाबॉलिज्म नहीं काम करता है कि वो अपना टेम्परेचर मेंटेन कर सके बाहर की सराउंडिंग के हिसाब से। एक बहुत सरल सा क्वेश्चन, अगर आपने बेसिक एनसीईआरटी पढ़ी है तो कौन सा सॉल्ट जो है हाईएस्ट बोन्स में होगा? ऑब्वियसली यहाँ पर आंसर हो जाएगा D, calcium phosphate. Calcium phosphate. Antibiotic क्या है? What is antibiotic? तो एंटीबायोटिक एक chemically synthesised by an organism that protects from other micro organism, यानी कि एक सूक्ष्म जीवी से बनाया हुआ एक संश्लेषित, संश्लेषित रसायन होता है जो अन्य सूक्ष्म जीवों से शरीर की रक्षा करता है। ठीक है, एंटीबायोटिक किससे बनता है? एक ऑर्गेनिज्म से ही बनता है ना, उसको जो है डाइल्यूट किया जाता है, डीएक्टिवेट किया जाता है, तो उससे बनता है, डीएक्टिव किया जाता है, वो सब प्रोसेस होती है, एनसीईआरटी में आपने पढ़ा होगा। यही पूछा है कि एंटीबायोटिक है क्या। अभी भी जो लोग रिवीजन की तरफ हैं, जो नए हैं एस्पिरेंट, हमेशा जीएस में ध्यान रखिएगा, UPPCS क्या पर बहुत फोकस करता है। आपको कोई भी टर्म आप पढ़ें उसका मतलब क्या है, उसका सिग्निफिकेंस क्या है, वो ये ज़रूर पता होना चाहिए। अगर क्या इग्नोर करके चल रहे हैं तो मतलब क्वेश्चन गलत हो सकते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है कि in which parts of the body is the blood flow fastest. तो शरीर के किन भाग में रक्त का प्रवाह सबसे तेज होता है? तो रक्त सबसे तेज बहता है ऑर्टा में, ऑप्शन नंबर सी, महाधमनी या फिर ऑर्टा में, ऑप्शन नंबर सी। ये एनसीईआरटी क्वेश्चन है, लूसेंट में नहीं दिया होगा, पक्का नहीं दिया होगा। अगला क्वेश्चन है, मैचिंग करना है अब। तो मैचिंग में, अ, एलिमिनेट हो सकते हैं कुछ चीज़ें अगर आपका लक अच्छा है तो, और बाकी आपको कुछ तो पता होना ही चाहिए इसमें। जैसे विटामिन सी की कमी से क्या होता है, स्कर्वी होता है। टोकोफेरॉल जो है वो विटामिन ई को कहते हैं। विटामिन ए, अ, से क्या होता है, डाइट, अ, डाइटरपेनॉइड्स हो जाएगा यहाँ पर। एक्चुअली विटामिन ए डाइटरपेनॉइड्स इससे रिलेटेड है, ये रोग नहीं है, ठीक है। और नाइट ब्लाइंडनेस जो है ये, अ, डिक्टोलेपिया इसको कहते हैं, निक्टलेपिया, यहाँ पर सही कर लेंगे स्पेलिंग, निक्टलेपिया, ये सही स्पेलिंग है। तो इस तरीके से इसको मैच कर लेंगे, हमारा सही हो जाएगा three two four one, option number A, three two four one.
अगला हमारा क्वेश्चन है, ब्रेन इज बेसिकली, मस्तिष्क कैसा होता है? ये रिप्रोडक्शन चैप्टर से है, जब बर्थ होता है जेस्टेशन पीरियड से पहले की बात है कि कौन सी एक्टोडर्म, एंडोडर्म, मीजोडर्म में कौन सी लेयर क्या बनाती है पार्ट। क्लास नाइन्थ एनसीईआरटी में बहुत अच्छे से दिया होगा। ब्रेन क्या बना, कौन सी लेयर बनाती है? एक्टोडर्म, ठीक है, तो मस्तिष्क एक्टोडर्म से बनता है, ऑप्शन नंबर ए। रिप्रोडक्शन देख लीजिएगा एक बार जरूर, ये सब टेबल वगैरह। कॉमन मीनिंग ऑफ मुद्रा यानी करेंसी का जो कॉमन मीनिंग है वो क्या हो सकता है, इसमें मोस्ट अप्रोप्रिएट बताना है वैसे, क्योंकि इसमें दो, जब भी, भी आपको किसी चीज़ की मीनिंग पूछेंगे हमेशा क्लोज रखते हैं, तो करेंसी कुछ लोग इसको लगा सकते थे कि मुद्रा मतलब करेंसी, लेकिन नहीं, डिमांड डिपॉजिट भी जो है करेंसी के में आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। मुद्रा में करेंसी और डिमांड डिपॉजिट दोनों आएंगे। अगला क्वेश्चन है कि interest rates on saving accounts in all nationalised bank in India termed as. तो कुल मिला के बताना है कि राष्ट्रीयकृत बचत बैंकों में जो ब्याज दर मिलती है वो कौन निर्धारित करता है? ऑफकोर्स आरबीआई, आरबीआई रेगुलेट करता है, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है कि not a function of central bank, RBI का कार्य कौन सा नहीं है? आरबीआई जो है कैश डिपॉजिट पब्लिक से नहीं एक्सेप्ट करता है, ये कॉमन सेंस की बात है, आपने कभी भी आरबीआई में नहीं पैसा जमा किया होगा, बी यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है कि the increase in the bank rate is generally a sign of, bank rate में अगर इंक्रीज होगा तो क्या होगा? तो बैंक रेट अगर इंक्रीज हो रहा है तो इसका मतलब central government expensive currency policy follow कर रहा है, state bank is following expensive currency policy. ये previous ईयर का क्वेश्चन है, इसको ऐसे ही याद कर लीजिए लीजिए अगर आ जाए तो। एक दो क्वेश्चन है जो स्टेट पीसीएस के फेवरेट होते हैं, एक ये होता है, एक हिंदू ग्रोथ रेट होता है, हिंदू ग्रोथ रेट होता है, और एक होता है कि आप बताइए कि किस ईयर प्लान में क्या फोकस किया गया था, ये जरूर देख लीजिएगा। हिंदू ग्रोथ रेट पता है किसी को किसने दिया था ये और इसका पीरियड क्या रहा था, ये बताइए कमेंट करके आप। अगला क्वेश्चन है हमारा कि काशी और लिच्छवी को मगध एम्पायर में किसने मर्ज किया था? महाजनपद काल से क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा Ajatashatru, option number B, Ajatashatru. अब अगला मैचिंग का है, यहाँ पर लाइफ के इंस्टेंसेस हैं बुद्धा के, वो कहाँ कहाँ पर हुए थे उससे मिलाना है यहाँ पर, ठीक है। जन्म लुम्बिनी में हुआ था, इनलाइटमेंट मिला था उनको बोध गया में, पहला सरमन हुआ था सारनाथ में और डेथ हुई थी कुशीनगर में, ठीक है, सिंपल सा है। और एक बार और बार पूछा गया था कि कुशीनगर में जब डेथ हुई थी उनकी तो किस गण का शासन था, ठीक है, तो उसमें मल्लों का शासन था, ये ध्यान रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला है where did Mahavir establish the Jain council, Jain Sangh की स्थापना कहाँ पर की थी? ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो काउंसिल है वो नहीं पूछ रहे हैं, इसमें जैन काउंसिल के बारे में पूछ रहे हैं। जैन काउंसिल स्टैब्लिश किया गया था पावापुरी में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी।
अगला क्वेश्चन है कि करेक्ट सीक्वेंस यहाँ पर मिलाना है जो संरक्षक रहे थे चार बौद्ध संगतियों के। तो एक ए एक से आप ध्यान रख सकते हैं, वैसे इतना फुल प्रूफ नहीं है, आपको अच्छे से नाम भी याद रखना होगा। ए के ए के यानी कि आपका सबसे पहले आएगा अजात शत्रु, फिर आएगा काला शोक, फिर आएगा कनिष्क, अशोक, फिर कनिष्क। अजात शत्रु, काला शोक, अशोक, कनिष्क, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है हमारा कि under the national broadband mission it has been decided to ensure broadband access. राष्ट्रीय ब्रॉडबैंड मिशन के अंतर्गत किस वर्ष तक सभी गांवों में ब्रॉडबैंड पहुंच को सुनिश्चित करने का निर्णय लिया गया है, ये बताना है हमको। तो इस कार्यक्रम के तहत निर्णय लिया गया कि 2022 तक सारे गांवों को जो है ब्रॉडबैंड उपलब्ध करवाया जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अब ये बौद्ध शिक्षा केंद्र है, बौद्ध यूनिवर्सिटीज और कौन किसने किसने उसकी स्थापना की उससे मिलाना है हमको। नालंदा की तो गुप्त वंश के शासक ने की थी, कुमार गुप्त ने प्रथम ने, कुमार गुप्त प्रथम ने। ओदंतपुरी की स्थापना की थी गोपाल ने, पाल वंश के शासक ने। विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की स्थापना की थी धर्मपाल ने और वल्लाभी की स्थापना की थी भट्टारक ने। कौन सही है यहाँ पर? Option number A, one two three four A B C D. तो आमने सामने मिलाया हुआ है इसको। अगला क्वेश्चन है कि हांगकांग कॉन्फ्रेंस 2019 ये किससे संबंधित है? हांगकांग कॉन्फ्रेंस बहुत ज़्यादा न्यूज़ में नहीं रही थी, ये आ सकती है, जो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में नहीं रहती चीज़ें वो भी आ सकती हैं। ये किससे रिलेटेड है? Safe and environmental friendly recycling of ships, जहाज़ों का सुरक्षित और पर्यावरण के अनुकूल पुनर्चक्रण से संबंधित है Hong Kong conference, option number C. अगला क्वेश्चन है कि choose the correct statement regarding Kaleshwaram lift irrigation project. Kaleshwaram lift सिंचाई परियोजना के बारे में बताना है कि कौन सा यहाँ पर सही है। यह परियोजना आंध्र प्रदेश में स्थित है, ये गलत हो गया सबसे पहला। गोदावरी नदी पर स्थित है, ये सही है। ये जो प्रोजेक्ट है ये तेलंगाना में काम कर रहा है, ठीक है, तेलंगाना, तो इसमें सही हो जाएगा ओनली टू। अगला क्वेश्चन प्रधानमंत्री ग्राम ग्रामीण या फिर ग्राम सड़क योजना के बारे में है। इसका जो फेज थ्री है उसके बारे में स्टेट और सेंटर का क्या इक्वल कंट्रीब्यूशन है इसमें? नहीं। कॉमन सेंस का क्वेश्चन है कि कभी भी जनरली इक्वल नहीं होता है, सिक्सटी फोर्टी होता है और नाइन्टी टेन होता है अगर ईस्टर्न स्टेट मतलब नॉर्थ ईस्ट वाले स्टेट हैं उनकी अगर हम बात करें। और इसकी टाइमलाइन भी गलत दी हुई है, इसकी टाइमलाइन है 2019 से लेकर 2019-20 से लेकर के 2024-25 तक, 24-25 तक। तो यहाँ पर सही हो जाएगा डी यानी कि नन, कोई नहीं सही है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है हमारा कि इंटरनेशनल माइग्रेंट्स डे हम लोग कब मनाते हैं? माइग्रेंट्स डे मनाते हैं हम लोग 18 दिसंबर को, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है कि पिनाका मिसाइल सिस्टम के बारे में कौन सा कथन यहाँ पर सही है? पिनाका मिसाइल सिस्टम को डिफेंस रिसर्च और डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन डीआरडीओ ने डेवलप किया है और इसकी रेंज 75 किलोमीटर है। यहाँ पर दोनों ही सही है, सी यहाँ पर सही है बोथ।
ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि रिसेंटली गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि भारतीय कौशल संस्थान स्थापित किए जाएंगे, चार जगहों पर स्थापित होना है। आपको बताना है यहाँ पर कि कहाँ पर स्थापित होगा। तो Indian Institute of Skill Development establish होगा मुंबई में। मुंबई में यहाँ पर आईआईटी लेवल का ये Indian Institute of Skill Development संस्थान खोला जाएगा। टाटा ग्रुप इसमें जो है सहयोग कर रहा है, ऑप्शन नंबर डी। आप मुझे ये कमेंट करके बताइए कि तीन ऑन और कौन अन्य जगह हैं जहां पर इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल खोले जाने की बात चल रही है। क्या कोई उत्तर प्रदेश का शहर शामिल है, बताइए। Which of the following country has become the, uh, first country in the world to start 5G network? 5G network शुरू करने वाला मोस्ट एक्सेप्टेड न्यूज़ के हिसाब से सबसे पहले जगह कौन सी है जहाँ पर फाइव बी, फाइव जी शुरू हुआ? तो कुछ लोगों ने हमें, अ, चीन क्लेम किया था, लेकिन ज़्यादातर लोगों ने यही माना है कि साउथ कोरिया से ही सबसे पहले फाइव जी नेटवर्क लॉन्च हुआ था एक्चुअल में। National electric, electric mobility mission launch किया गया इनमें से किस, किस मिनिस्ट्री के द्वारा? नेशनल इलेक्ट्रिक मिशन शुरू किया गया है भारी उद्योग मंत्रालय के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। जिन लोगों ने इलेक्ट्रॉनिक्स इसको समझ लिया उन्होंने भूल की। यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर अगर ये नेशनल इलेक्ट्रॉनिक मोबिलिटी होता तो हो जाता इलेक्ट्रॉनिक्स सपोज, लेकिन इलेक्ट्रिक मोबिलिटी है तो मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज ही, भारी उद्योग मंत्रालय ही सही होगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है कि एपलेट बॉडी जो है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की, उसके बारे में बताना है कौन सा सही है। एपलेट बॉडी है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की, इसके मेंबर सात होते हैं, ऑप्शन नंबर टू सही है। इसका सृजन 1945 में नहीं हुआ था, उन्नीस सौ पचानवे में शुरू हुआ था, उन्नीस सौ पचानवे, यहाँ पर सही है ओनली टू। अगला क्वेश्चन है the chairperson of public sector bank is selected by which of the following bodies. सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के अध्यक्ष का चयन निम्न में से किस संस्थान द्वारा किया जाता है? तो बैंक बोर्ड ब्यूरो जो है सिलेक्ट करता है, आपको पता होगा, जो सीईओ या चेयरपर्सन बनते हैं बैंक बोर्ड ब्यूरो उनको रिकमेंड करता है उनके नाम को, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में भारत के राष्ट्रपति ने निम्नलिखित में से किस राज्य को इनर लाइन परमिट दिया है? इनर लाइन परमिट अभी मिला है मणिपुर को, ऑप्शन नंबर बी मणिपुर। अगला क्वेश्चन है कि माइक्रो डॉट आइडेंटिफायर जो टर्म यूज में था दिसंबर मंथ में, ये किससे संबंधित है? तो माइक्रो डॉट आइडेंटिफायर वाहन सुरक्षा के लिए जो है एक आइडेंटिफिकेशन मार्क है। आपको बताया था हमने इमेज दिखा करके कि इतने छोटे छोटे डॉट्स होते हैं, लेकिन अगर उसको माइक्रोस्कोप से देखें तो उसमें कुछ कोड्स लिखे होते हैं। तो ये है आपका, इसलिए संबंधित है यानी image for imaging for vehicle safety, option number C. Chillai Kalan, ये भी न्यूज़ में था दिसंबर मंथ में, हमने बताया था कि चिल्लई कलान कब तक चलेगा, करीब इक्कीस जो है सॉरी अट्ठाईस जनवरी तक ही चलने वाला था चिल्लई कलान, अब ख़त्म हो गया है। ये सीज़न होता है बेसिकली जम्मू कश्मीर में चलता है, जहाँ पर बहुत, अ, ठंड पड़ती है, उस सीज़न को कहते हैं चिल्लई कलान। अ, यहाँ पर इकतीस, इक-, इक्कीस दिसंबर से शुरू हुआ था और इकतीस जनवरी तक चला था, सॉरी शायद मैंने अभी अट्ठाईस बोल दिया है, इकतीस दिसंबर से इकतीस जनवरी चला था चिल्लई कलान।
अगला क्वेश्चन है कि choose the correct statement regarding Atal ground water scheme. Atal Bhujal Yojana इसका करेक्ट नाम है, इसको अटल भूजल ही लिखेंगे वैसे हिंदी में भी हम लोग। अटल भूजल योजना है, केंद्र की योजना है, सही है, और इसका उद्देश्य 2024 तक सभी को पेयजल उपलब्ध करवाना है, ये भी सही है, ये नहीं सही है, सॉरी। हाँ एक्चुअली में यही करेंगे, ग्राउंड वाटर रिचार्ज की योजना है, इसमें सात स्टेट करीब सिलेक्ट किए गए हैं, उनको सात स्टेट कौन से हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा डिग्रेडेशन देखा जा रहा है वाटर टेबल पे, एग्जाम्पल हरियाणा, गुजरात, राजस्थान, वहाँ पर ग्राउंड वाटर रिचार्ज के लिए काफ़ी प्रयास किए जाएंगे, सभी को पोर्टेबल वाटर उपलब्ध करवाने की स्कीम है। इसका टर्म जो है ध्यान रख सकते हैं 2020-21 से लेकर 24-25 तक चलेगी, 2024 तक चलेगी ये, यहाँ पर सही है बोथ। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि अटल भूजल योजना को इनमें से किस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने फंड किया है, आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक या Asian infrastructure investment bank? Comment करके बताइए आप, ये हम लोग डिस्कस कर चुके हैं पिछले टेस्ट में ही शायद। अगला क्वेश्चन है कि नेशनल स्ट्रीट फूड फेस्टिवल ये कहाँ पर मनाया गया था? जनवरी मंथ में शायद में मनाया गया था, ये मनाया गया था न्यू दिल्ली में, national street food festival, option number A. ग्यारहवां एडिशन था नेशनल स्ट्रीट फूड फेस्टिवल का। अगला है which state has got the first rank in the list of big state in good governance index. सुशासन सूचकांक जो 25 दिसंबर को सुशासन दिवस के दिन अटल बिहारी वाजपेयी के जन्म दिवस के दिन जारी होता है, इसमें तीन कैटेगरी में स्टेट्स को रैंकिंग दी गई थी, बड़े राज्य, पहाड़ी इलाकों वाले राज्य या फिर जो है नॉर्थ ईस्टर्न राज्य, छोटे राज्य और यूटीज। तो बड़े राज्यों की कैटेगरी में टॉप पर कौन रहा है? टॉप पर रहा है तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर डी, ये सही है। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि नॉर्थ ईस्टर्न राज्यों प्लस और छोटे राज्यों की कैटेगरी में किसे मिला है। भारत का पहला ट्रांसजेंडर विश्वविद्यालय कहाँ पर खोला जाएगा? पहला ट्रांसजेंडर विश्वविद्यालय कुशीनगर में खोले जाने की बात कही जा रही है, ऑप्शन नंबर बी कुशीनगर। अगला क्वेश्चन है हमारा कि नेलपट्टू बर्ड सेंचुरी हमको किस स्टेट में देखने को मिलेगी? मिलेगी आंध्र प्रदेश में देखने को, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है कि national sorry Indian state of forest report 2019 के अनुसार percentage of total forest cover ये कितना है? टोटल फॉरेस्ट कवर है 21.67%, इक्कीस दशमलव छः सात प्रतिशत है। अगर हम इसको ट्री कवर के साथ जोड़ दें तो कितना निकलेगा आप बताइए कमेंट करके। 2017 का भी ध्यान रख सकते हैं, इकतीस, इक्कीस दशमलव पाँच चार था, ये भी याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि according to Indian state of forest report the forest cover of which of the following area has increased the most, यानी कि सबसे ज़्यादा वृद्धि किसने दर्ज की है फॉरेस्ट कवर में, ये बताना है। सबसे ज़्यादा वृद्धि दर्ज की है कर्नाटक ने, option number C. Atal pass का नाम दिया गया है किस दर्रे को, मतलब ये किस पास पर बना हुआ दर्रा है जिसको अटल पास नाम दिया है? ये रोहतांग पास है, रोहतांग दर, रोहतांग पास पर ये अटल टनल बनाई जा रही है। ये हमने बताया था आपको जनवरी मंथ के करंट अफेयर में study for civil services के वीडियो में।
एक सौ सातवीं इंडियन साइंस कांग्रेस कहाँ पर हुई थी? ये बेंगलुरु में हुई थी, बेंगलोर में। Indian Institute of Agricultural Sciences का जो कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स नहीं कहूँगा, कैंपस है जो उनके इंस्टीट्यूट का, वहाँ पर। Recently which of the following state governments has launched women cyber safety initiative? Women cyber safety initiative जो है किसने लॉन्च किया है? महाराष्ट्र ने, ऑप्शन नंबर ए। वैसे तो कोई ना कोई साइबर सेफ्टी इनिशिएटिव आता रहता है, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना सबकी तरफ से, उत्तर प्रदेश की तरफ से। लेटेस्ट वाला पूछा जाता है, इस समय लेटेस्ट महाराष्ट्र का आया था। Recently in which of the following cities Indian Railway Finance Management Institute has been established? हाल ही में भारत, भारतीय रेलवे वित्तीय प्रबंधन संस्थान या वित्त प्रबंधन संस्थान कहाँ पर खोला गया है? ये खोला गया है सिकंदराबाद में, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि recently which of the following cricketer has been suspended for two years? Corruption के चार्ज पर दो साल के लिए किसे निलंबित किया गया है? शाकिब अल हसन को। शाकिब अल हसन बांग्लादेश से खेलते थे, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है कि national Hindi science writers conference और सिंपोजियम 2019 का ये कहाँ पर हुआ था? वेन्यू ये हुआ था आपका लखनऊ में, option number B. National Ganga council की मीट दिसंबर 2019 में कहाँ पर हुई थी? ये कानपुर में हुई थी, option number A. Colonel Chewang Rinchen Setu कहाँ पर खोला गया है? कर्नल सेवांग रिनशेंग सेतु खोला गया है लद्दाख में, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि इंडिया फर्स्ट एग्रीकल्चरल सेंसस ये कब हुआ था? तो एग्रीकल्चरल सेंसस हुआ था 1970-1971 में, ऑप्शन नंबर बी। अब इसमें कौन सा जो है सही नहीं मिलाया गया है? तो नीलगिरीज जो है ये पाए जाते हैं तमिलनाडु में, ठीक है। नंदा देवी पीक ये हमारी भारत में, उत्तराखंड में। और ये जो है आपका दिहांग दिबांग ये भी पड़ता है अरुणाचल प्रदेश में। सिंपलीपाल नेशनल पार्क और सिंपलीपाल टाइगर रिजर्व जो है ये ओडिशा में पड़ते हैं, ये आपको मिजोरम में नहीं पड़ेगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व, रिजर्व जो है सिंपलीफाल का ये पड़ता है ओडिशा में। सिंपलीपाल टाइगर रिजर्व और नेशनल पार्क और मयूरभंज नेशनल पार्क, ये जरूर ध्यान रखिएगा ओडिशा के लिए। कौन सा यहाँ पर नॉट करेक्टली मैच्ड है बताना है। नॉट करेक्टली मैच यहाँ पर है बुक्सा, ठीक है। बुक्सा जो है झारखंड, ये नॉट करेक्टली मैच्ड है। बुक्सा कहाँ का है फिर? वेस्ट बंगाल का है, West Bengal, option number C. अगला क्वेश्चन है कि which of the following is are included in the ex situ conservation. Ex situ conservation से संबंधित कौन है? तो एक्स सीटू यानी कि उनके नेचुरल जो हैबिटेट होता है उससे बाहर निकाल करके कंजर्व करना। तो उसमें कौन कौन से मेथड आ जाएंगे? जीन बैंक आ जाएगा, उसमें आपका जू आ जाएगा और उसमें आपका आ जाएगा botanical garden. One two four, one two four यहाँ पर करेक्ट है, सी। जीन बैंक, चिड़ियाघर और बोटानिकल गार्डन। नेशनल पार्क जो है इन सीटू कंजर्वेशन में आता है।
अगला क्वेश्चन है which of the following system is most brittle that will be affected at first by global warming. Global warming से सबसे अधिक प्रभावित होने वाला क्षणभंगुर पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? तो ये है आपका आर्कटिक और ग्रीनलैंड की स्नो शीट। ये जो है सबसे अधिक प्रभावित होगी और सबसे जल्दी प्रभावित होगी, वल्नरेबल है ग्लोबल वार्मिंग के प्रति। अगला क्वेश्चन है हमारा कि the green economy initiative was first launched in 2008। तो ये तो सही है, हरित अर्थव्यवस्था का सबसे पहला ये ग्रीन, अ, इकोनॉमी इनिशिएटिव 2008 में शुरू किया गया था, लेकिन इसे नई दिल्ली से नहीं, इसे लंदन से शुरू किया गया था, लंदन। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर केवल एक सही होगा, ओनली वन। अगला क्वेश्चन है कि नॉट करेक्टली मैच, एक बार फिर से आप बता दीजिए इस पे कौन सा होगा। तो ये आपका धौलागिरी नेपाल में और नंगा पर्वत ये भारत में, नंदा देवी उत्तराखंड में बताई हमने आपको, अन्नपुरम जो है ये भारत का नहीं है, अन्नपुरम नेपाल का है। भूकंप तीव्रता की समानता वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? ये कहलाएगी आइसोसिस्मल, ऑप्शन नंबर बी। अब यहाँ पर जनजातियां हैं और जो उनका हैबिटेट है उससे मिला देना है यहाँ पर। तो माओरी कहाँ की है? माओरी जनजाति है न्यूजीलैंड की। पिग्मी कहाँ की है? ये कॉन्गो की है। याकूत कहाँ की है? रशिया की है। और रेड इंडियन कहाँ की है? नॉर्थ अमेरिका की है। इस तरीके से हम इसमें मैच कर देंगे। अगला हमारा क्वेश्चन है कि which of the following option represent the correct sequence of rivers from west to east, यानी कि पश्चिम से पूर्व की तरफ बहने वाली नदियों का सही क्रम यहाँ पर क्या होगा। तो चंबल बहती है सबसे पश्चिम में, फिर बहती है आपकी बेतवा, फिर बहती है Son. Chambal, Betwa, Son, option number B. आप मैप पे देख सकते हैं जाकर के ये सीक्वेंस चंबल, बेतवा, सोन। आगे क्वेश्चन है हमारा कि आप मैच कर दीजिए यहाँ पर सही सुमेलित लेक को और जिस स्टेट में वो लेक पड़ेगी उससे करना है यहाँ पर। तो राकस ताल ये कहाँ पर पड़ती है? उत्तराखंड में। बेरीनाग झील कहाँ पर पड़ेगी? जम्मू कश्मीर में। लोनार लेक कहाँ पर पड़ेगी? महाराष्ट्र में। और फतेह सागर राजस्थान में। इस तरीके से ये मैच हो जाएगा, क्रिस क्रॉस है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। शिप्रा जो है ट्रिब्यूटरी इनमें से किस नदी की है? शिप्रा सहायक नदी है चंबल रिवर की, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है कि which of the following is the largest carriage canal in the world. सबसे बड़ा पोतवाहक नहर कौन सी है? यह है Suez canal, option number D, Suez canal. अगला क्वेश्चन है कि in which article of the constitution prevention related to abolition of degrees is given. उपाधियों के उन्मूलन संबंधी प्रावधान किसमें दिए गए हैं? आर्टिकल नंबर 18 में। 17 में क्या दिया हुआ है? अनटचेबिलिटी। अगला क्वेश्चन है कि in which of the following schedules of the constitution the allocation of seats in Rajya Sabha has been provided. तो राज्यसभा में सीट्स का एलोकेशन किसमें प्रोवाइड किया गया है? इनमें से किस अनुसूची या शेड्यूल में? चौथे शेड्यूल में, ऑप्शन नंबर बी।
अगला क्वेश्चन है कि which of the following is not correctly matched, अनुच्छेद हैं और उनसे संबंधित प्रावधान है। तो इसमें जैसे सी जो है, इसमें आर्टिकल नंबर 30 में दिया हुआ है अल्पसंख्यकों के अंतःकरण की स्वतंत्रता, freedom of conscience of minorities. ये रॉन्ग है यहाँ पर, क्योंकि आर्टिकल नंबर 30 में दिया हुआ है कि माइनॉरिटीज़ का फंडामेंटल अधिकार है कि वो अपने शैक्षणिक संस्थान खोल सकते हैं और उनका संचालन कर सकते हैं। सी यहाँ पर गलत है और हमारा करेक्ट आंसर है। बाकी सब सही है। Prohibition of employment of children in factories article number 24 में, freedom to manage religious matters ये 26 में, protection of interest of minorities 29 में। अगला है अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा का प्रावधान किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था? तो ये कई बार आया हुआ रिपीटेड क्लीशी क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि in which of the following article the procedure for the amendment of constitution has been mentioned. 368 में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है कि बेसिक स्ट्रक्चर से रिलेटेड जो ये केसेस हैं कौन-कौन से हैं? तो ये संबंधित हैं आपके सारे के सारे, शंकरी प्रसाद केस भी, गोलकनाथ केस भी और केशवानंद भारती भी, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है कि which of the following is are the characteristic of Indian parliamentary system. Indian parliamentary system का करेक्टरिस्टिक क्या है? इसमें सामूहिक उत्तरदायित्व है, दोहरी सदस्यता है और राजनीतिक एकरूपता है, निचले सदन का विघटन हो सकता है। तो इसमें सही हो जाएगा सी, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि when article 358 come into force which of the following fundamental rights are suspended. जब अनुच्छेद 358 लगता है तो कौन-कौन से मौलिक अधिकार हट जाते हैं? सीजेस टू एग्जिस्ट हो जाते हैं, ऑप्शन नंबर सी। 39 वाले हट जाते हैं, फ्रीडम ऑफ प्रेस मतलब वो स्पीच और उसके बारे में दिया हुआ है, गैदरिंग के बारे में। अगला है which of the following order is passed by the president to temporarily ban the death penalty. Death penalty को टेम्पोरली बैन करने के लिए जो दिया जाता है उसको टेक्निकली या फिर क्या कहते हैं हम लोग, उसको बोलते हैं रिप्राइव यानी कि प्रविलंबन, ऑप्शन नंबर डी। क्वेश्चन है कि संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के न्याय-, महान्यायवादी के बारे में बताया हुआ है, अटॉर्नी जनरल के बारे में लिखा हुआ है 76 में, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है under which of the following schedule there is a provision of disqualification on the basis of defection. Defection यानी दल बदल के आधार पर, अ, निहरता, निरर्हता के उपबंध संविधान की किस अनुसू-, अनुसूची के अंतर्गत आते हैं? ये आते हैं टेंथ शेड्यूल के अंतर्गत, दसवीं अनुसूची, ऑप्शन नंबर सी। अगला है नेहरू पैट्रियट है और जिन्ना जो है पॉलिटिशियन है, किसने नारा दिया था? नारा दिया था मोहम्मद इकबाल ने, ऑप्शन नंबर सी, मोहम्मद इकबाल।
अगला क्वेश्चन है arrange the following events in chronological order. Chronological order में इसको लगाना है तो सबसे पहले आप देखें तालीकोटा का युद्ध हुआ था 1565 में, फिर आपका हल्दीघाटी का युद्ध हुआ था 1576 में, फिर असीरगढ़ का युद्ध हुआ था 1599 में, 1600 तक चला था ये, और करनाल का युद्ध हुआ था सत्रह सौ उनतालीस में। तो इसमें हमारा करेक्ट सीक्वेंस क्या बनेगा? One two three four, one two three four, option number C. अब इन इवेंट्स को लगाना है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। कैबिनेट मिशन का आना 1946 में करीब, भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942 को अनाउंस हुआ। सुभाष चंद्र बोस ने भारत जो है मतलब ये इंडिया कब छोड़ दिया था 1943 में करीब, सॉरी 1941 में, 43 में आज़ाद हिंद फौज की स्थापना हुई थी। तो ये थोड़ा-थोड़ा दिमाग में होना चाहिए, और स्पेक्ट्रम अगर आप पढ़ेंगे रेगुलर तो ये सब चीज़ें दिमाग में रह जाती हैं। ये है हमारा, ये ईयर हमने लिख दिए हैं, अब आपको इसमें क्रोनोलॉजिकली अरेंज कर लेना है। 3214 यहाँ पर करेक्ट होगा, three two one four, three two four one, sorry three two four one. Forward Bloc की स्थापना किसने की थी? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी सुभाष चंद्र बोस ने, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, under which of the following act the governor general of India came to be known as viceroy. किस एक्ट के तहत एक एडिशनल नाम जुड़ गया था ऑनररी वाइसरॉय? तो क्वींस डिक्लेरेशन अठारह सौ अट्ठावन से, ये बहुत सरल था, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है कि नॉट करेक्टली मैच्ड कौन कौन से हैं, मतलब कौन सा एक जो है सही नहीं मिला है। तो वेवल प्लान जो है ये 1942 का नहीं है, ठीक है। बाकी शिमला समझौता ये है, शिमला कॉन्फ्रेंस 1945 का, कैबिनेट मिशन आया था 1946 में फेब मंथ में, और माउंटबेटन प्लान 1947 का ही है। वेवल प्लान कब आया था बता सकते हैं कमेंट करके। इट वॉज ऑर्गेनाइज्ड इन 1931, तृतीय गोलमेज सम्मेलन के बारे में बात कर रहे हैं, और इसका आयोजन किया गया था कांग्रेस के द्वारा। कौन कौन सा यहाँ पर सही है? तो कांग्रेस ने बायकॉट किया था, कांग्रेस खाली सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में गई थी, गांधी जी गए थे, कांग्रेस को रिप्रेजेंट किया था कुछ लोगों के समझाने पर, लेकिन इसका आयोजन जो है 1931 में नहीं हुआ था, 1932 में हुई थी थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस 1932 में। ये गलत हो गया और ये सही हो गया, ओनली टू यहाँ पर करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है कि लीडर और रिलेटेड प्लेसेस जो हैं, ये लिस्ट आपको दी होगी स्पेक्ट्रम में, इसको जरूर देख लीजिएगा एक बार। कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये बताना है। दिल्ली जनरल बख्त खान देख रहे थे, सही है। कानपुर में नाना साहब थे, बरेली में खान बहादुर थे, इलाहाबाद में नहीं थे तात्या टोपे। तात्या, तात्या टोपे जो है ये कहाँ का रीजन देख रहे थे? ग्वालियर का, ग्वालियर।
इलाहाबाद में कौन थे? लियाकत अली। लियाकत अली। अब 112 में बताना है कि कौन सा सही सुमिलित नहीं है। तो एक में पाबना विद्रोह दिया हुआ है, सही है। मोपला दिया हुआ है, ये भी सही है। Civil sorry non cooperation movement के दौरान ही चला था केरल, केरल में, केरल में मोपला मुसलमानों ने चलाया था हिंदू लैंडलॉर्ड्स के खिलाफ। बारदोली ये चला था 1928 में। आखिरी में क्या दिया हुआ है? एका आंदोलन। ए का ये गलत है, बी यहाँ पर सही रही क्योंकि 1921 होगा ये, 1821 नहीं होगा। इसके बारे में ध्यान रखिएगा, ये एका में ये हुआ कहाँ कहाँ पर था और लीड किसने किया था, मदारी पासी ने, ये सब ध्यान रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन है, निम्न को कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करना है। तो इनका कम से कम एक बेसिक आइडिया होना चाहिए ईयर का। अहोम विद्रोह कब हुआ था? 1828 में। रामोसी विद्रोह हुआ था 1822 में। गुमसूर का विद्रोह हुआ था 1800 में। और कुर्ग का रिबिलियन हुआ था 1833 में, 1833। तो यहाँ पर सबसे पहले आएगा गुमसूर का विद्रोह, फिर आएगा रामोसी का विद्रोह, और फिर आएगा यहाँ पर अहोम विद्रोह और फिर कुर्ग का विद्रोह। तो 3214 यहाँ पर सही हो जाएगा आपका, 3214। अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से किन फल सब्जियों के उत्पादन में उत्तर प्रदेश नंबर 1 पर है। तो कम से कम इतनी फल सब्जियां तो पता होनी चाहिए उत्तर प्रदेश के बारे में, उत्तर प्रदेश के निवासियों को खासकर। तो अमरूद के उत्पादन में नंबर 1 पर है, आम के उत्पादन में, तरबूज के उत्पादन में, आलू के उत्पादन में, खरबूजे के उत्पादन में, तरबूज के उत्पादन में, ठीक है, ये सब में नंबर 1 पर है। वेजिटेबल में भी था नंबर 1 पर, वेजिटेबल में अब, आ, वेस्ट बंगाल फिर से आ चुका है इसमें। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ द अबव। अगला क्वेश्चन है कि कॉफ़ी प्रोडक्शन में कौन नंबर 1 पर है। कॉफ़ी प्रोडक्शन में सिर्फ एक ही नाम है, कर्नाटक, 80% से ज़्यादा कॉफ़ी पूरे इंडिया की उगाता है। अगला है सिल्क प्रोडक्शन में आप कंट्रीज़ को अरेंज कीजिए। तो सिल्क प्रोडक्शन में अरेंज करना है, सबसे ज़्यादा जो करता है उसको पहले रखेंगे यानी कि चाइना, और फिर आएगा आपका उज्बेकिस्तान, फिर आएगा इंडिया, सॉरी इंडिया दूसरे पर आ चुका है सिल्क प्रोडक्शन में, उज्बेकिस्तान बाद में। तो 312 यहाँ पर सही होगा, इसमें दिया हुआ है डी में। अगला क्वेश्चन है कि फलों के उत्पादन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश देश भर में कौन से स्थान पर आता है। तो उत्तर प्रदेश आता है तीसरे नंबर पर फलों के कुल उत्पादन में। अब इनको अरेंज करना है उनकी साक्षरता के अनुसार घटते क्रम में व्यवस्थित करना है। तो घटते क्रम में व्यवस्थित कर दीजिए इनको। सबसे ज़्यादा कहाँ पर है साक्षरता? गौतम बुद्ध नगर में है, फिर कानपुर में है, फिर लखनऊ में है, फिर गाजियाबाद में है। तो 1 2 3 4 ये अपने आप में अरेंज है इस तरीके से। ऑप्शन नंबर हमारा सही हो जाएगा ए।
अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से उत्तर प्रदेश के किस जिले का जनघनत्व सर्वाधिक है? पॉपुलेशन डेंसिटी सर्वाधिक पाई गई थी सेंसस के हिसाब से गाजियाबाद में, गाजियाबाद। अगला क्वेश्चन है कि choose the correct among the following. पहला क्वेश्चन है कि मतलब पहला स्टेटमेंट है India's infant sex ratio is higher than that of Uttar Pradesh. तो भारत का शिशु लिंगानुपात उत्तर प्रदेश के शिशु, शिशु लिंगानुपात से अधिक है, ये सही है। उत्तर प्रदेश का शिशु लिंगानुपात की दृष्टि में सभी भारतीय राज्यों में नौवां स्थान है। सेंसस 2011 के हिसाब से ये गलत है, 26वां स्थान था, नौवां नहीं, तो ये वाला गलत हो गया। उत्तर प्रदेश का चाइल्ड सेक्स रेशियो कितना है? 902। देखिए study for civil services के जितने भी BEO की टेस्ट सीरीज से जुड़े सब्सक्राइबर हैं उनको एक अपडेट देनी है। ये एक क्वेश्चन हमारा रॉन्ग हो गया था सेकंड वाली टेस्ट सीरीज में, full length test number second जो है इसका क्वेश्चन नंबर नवासी आप लोग इसमें करेक्ट कर लीजिए। इसमें करंट वाटर स्ट्रीम पूछ रहे हैं, मतलब करंट मतलब कोल्ड ओशन करंट पूछ रहे हैं कुल मिला करके। तो ठंडी जलधारा जो होगी ये हम्बोल्ट करंट होगा, सी, ठीक है। इसमें शायद ब्राजीलियन करंट दे रखा है, ये इसका आंसर नहीं है, हम्बोल्ट करंट ही यहाँ पर करेक्ट है। देखिए यहाँ पर आप सही कर लीजिएगा अपनी पीडीएफ में, मतलब अगर किसी ने प्रिंट विंट लिया है तो इसको हम्बोल्ट कर लीजिएगा, हम्बोल्ट करंट, ये यहाँ पर सही हो गया। टेस्ट नंबर थर्ड जो है हमारा, जो फाइव मार्च को कंडक्ट हुआ था, उसमें एक यहाँ पर करेक्शन देख लेते जल्दी से हम लोग। इसमें ये दो स्टेटमेंट है, ये पहला आ, सही है, राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक दंती दुर्ग था, मान्यखेत और मलखेड़ राजधानी भी बनाई गई थी राष्ट्रकूट वंश के शासकों ने, लेकिन दंती दुर्ग ने नहीं इसको बनाया था। इसको किसने राजधानी बनाया था? अमोघ वर्ष ने, अमोघ वर्ष प्रथम ने। वैसे भी मैंने वीडियो में बता दिया है जो रिकॉर्ड हुआ है वीडियो, लेकिन फिर से अलग से आपको दे दे रहा हूँ। अमोघ वर्ष प्रथम ने राजधानी बनाया था, इसमें हमारा सही आंसर हो जाएगा केवल एक, ओनली वन, ठीक है।
तो यहाँ से हम लोग बात करते हैं रीजनिंग और मैथ्स के सेक्शन के बारे में और देखते हैं कि इन दोनों सेक्शन से कौन-कौन से सवाल इस पेपर में आए हुए हैं। तो पहला क्वेश्चन लेते हैं जो कि क्लॉक के सेक्शन से है। One clock speeds up eight minutes per day. आठ मिनट तेज हो जाती है हर एक दिन में। तेज होने का मतलब ये है कि मान लीजिए नौ बज रहे हैं अभी, राइट टाइम हो रहा है, लेकिन वो घड़ी नौ ना बजा के नौ बज के आठ मिनट दिखाएगी, वो तेज चलेगी। उसी तरीके से एक दूसरी घड़ी है जो कि चार मिनट धीमी चलती है, यानी वो आठ बज के छप्पन मिनट दिखाएगी अगर नौ हमारा राइट टाइम है तो। अब इन दोनों घड़ियों को सुबह दस बजे सही समय पर मिलाया गया था, यानी दस बज रहा था राइट टाइम, तो दोनों घड़ियों में हमने राइट टाइम दिखा दिया था। तो बताइए कितने समय बाद, यहाँ पे कितने दिन बाद पूछा है, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है कि ये दोनों घड़ियाँ वापस से सही समय दिखाएँगी। तो राइट टाइम सीधे से हम लोग निकाल सकते हैं।
इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है H by M one plus या फिर माइनस एम टू। इस पूरी चीज़ को गुणा कर देंगे 720 से। अब M one plus M two करना है कि M one minus M two, वो डिपेंड करता है किस पे, चलिए समझते हैं। दो केस बन सकते हैं इसमें, दो तीन जितने भी सारे बता देता हूँ। ये पहली वॉच और ये दूसरी घड़ी। ऐसा भी हो सकता है कि दोनों लेट हो जाएं, ऐसा भी हो सकता है दोनों राइट टाइम शो करें, वो तो खैर आइडियल केस हो गया। एक लेट हो जाए दूसरी तेज़ चले, या फिर ये वाली तेज़ चले वो वाली लेट हो जाए, तो ये सब केसेस बन सकते हैं। लेकिन M one plus M two तब लगता है जब एक घड़ी उनमें से तेज़ चले तो दूसरी धीमी चले, और यहाँ पे वही हो रहा है बिकॉज एक घड़ी तेज़ है दूसरी धीमी चल रही है। तो यहाँ पे M one plus M two करना है। एम वन एम टू का मतलब क्या है? मिनट्स की संख्या। एम वन बराबर आठ रख दीजिए, एम टू बराबर चार, ये नंबर ऑफ मिनट ही तो हैं। जितने जितने मिनट से घड़ी आगे या फिर पीछे जा रही है वही हमारे एम वन एम टू होंगे। इसके अलावा एच क्या है? नंबर ऑफ आवर्स, कि ये जो M one M two picture में आए हैं कितने घंटों की वजह से आए हैं, उन्हीं घंटों की संख्या को एच कहते हैं। तो यहाँ पे एक दिन की वजह से ऐसा हुआ है कि एक घड़ी आठ मिनट आगे चली गई, दूसरी चली गई चार मिनट पीछे। एक दिन की बात करें तो उसमें 24 घंटे होते हैं, तो 24 को ऊपर रखेंगे, M one plus M two आठ चार को जोड़ देंगे बारह हो जाएगा, गुणे में कर देंगे 720, बारह दूनी चौबीस, बहत्तर दूनी एक सौ चवालीस और एक ज़ीरो, चौदह सौ चालीस घंटों बाद ऐसा होगा कि ये दोनों घड़ियां वापस से राइट टाइम शो करेंगी। तो 1440 घंटों में कितने दिन होते हैं, चलिए ये पता करते हैं। देखिए अगर आप 24 घंटे की बात करेंगे तो पूरा पूरा एक दिन होता है, सबको पता है, लेकिन 24 ना होके 1440 घंटे हो जाए तो यहाँ पे 1440 घंटे इधर आएंगे, ये हो जाए तो दिनों की संख्या क्या हो जाए, सीधा सा हिसाब है। तो डिवाइड कर देंगे 1440 को 24 से, 24 छिंग एक सौ चवालीस और एक ज़ीरो, तो कितने दिन आ गए, 60 दिन आ गए। 60 दिनों बाद ये दोनों घड़ियां वापस से राइट टाइम शो करेंगी। 60 दिन कहाँ पे है, ऑप्शन बी में, तो आपका करेक्ट आंसर हो गया बी। किसी महीने का पहला दिन बृहस्पतिवार है, यानी किसी महीने की पहली तारीख को थर्सडे पड़ रहा है, तो 16 तारीख से पांचवां दिन कौन सा होगा। अब यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है 16 तारीख से, यानी पहला दिन हम 16 को मानेंगे। अगर यहाँ पे ये लिखा होता कि 16 तारीख के बाद, तो जो 17वीं तारीख होती उसको हम पहला दिन कंसिडर करते। एक केस ये भी बन सकता था कि 16 तारीख से पहले पांचवा दिन कौन सा होगा, तो हम 15 को पहला दिन कंसिडर करते, लेकिन यहाँ पे 16 तारीख को हम पहला दिन लेंगे।
तो उसके बाद यहाँ पे नियम अपना लगाते हैं। एक तारीख को थर्सडे था, एक बात बताइए अगली बार थर्सडे कब पड़ेगा? सात दिन बाद, बिकॉज हर सातवें दिन कोई भी वार खुद को रिपीट मारता है, बिकॉज दिन तो सात ही होते हैं ना, और बाकी आठवां नवा ये सब कुछ नहीं होता, दिन अपने आप को रिपीट करते हैं। जैसे आज से सात दिन बाद जो भी दिन है वही रिपीट करेगा, तो यही चीज़ है। सात दिन बाद यानी आठ को फिर से थर्सडे होगा, पंद्रह को भी थर्सडे होगा, ये बात है। तो सोलह को क्या होगा? फ्राइडे होगा। इसी फ्राइडे को पहला दिन मानेंगे। सत्रह को सैटरडे, ये दूसरा दिन, तीसरा दिन होगा संडे, चौथा दिन होगा मंडे और पांचवा दिन होगा ट्यूसडे। तो आपसे पूछा है पांचवा दिन, तो आंसर हुआ ट्यूसडे, ऑप्शन बी। एक बढ़ई है, उसको एक पूरा का पूरा क्यूब काटना है। ये जो क्यूब है इसको पूरा काटना है। किस तरीके से काटना है कि जो भी आप कट लगाएं उसके बदले क्यूब ही पाएं, यानी इस क्यूब को काटने के बाद आपको क्यूब ही चाहिए, कोई दूसरा फिगर आपको नहीं चाहिए। इस तरीके से ये कटिंग करनी है तो ऑब्वियस सी बात है कारपेंटर ही कर पाएगा, और कारपेंटर की कुछ अपनी फीस होगी, तो उसी फीस के बारे में बताया गया है कि हर एक कटाई का एक कट मारने का वो चार रुपये लेता है, तो ऐसे ऐसे कितने घन बना पाएगा बता दीजिए। तो देखिए बहत्तर रुपये में वो कितने कट मारेगा पहले तो ये बताइए। चार कट मारेगा, सॉरी चार रुपये एक कट का ले रहा है तो बहत्तर में कितने कट मारेगा? अठारह कट मारेगा। अब नंबर ऑफ कट्स क्या होता है? Three times of N minus one. Cube के केस में नंबर ऑफ कट यही होता है, अगर आप क्यूब के बदले क्यूब ही निकाल रहे हो तो नंबर ऑफ कट बराबर ये। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि देखिए ये तीन कहाँ से आया, इस क्यूब को कम से कम कितनी बार काटना पड़ेगा कि आपको क्यूब के बदले क्यूब ही मिले। एक बार ऐसे, एक बार वैसे और एक बार ऐसे, तीन कट मारने पड़ेंगे ना, एक बार हॉरिजॉन्टल, एक बार वर्टिकल और दूसरी बार सॉरी तीसरी बार साइडवेज। तो हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल और साइडवेज तीन कट मारने पड़ेंगे एक क्यूब को प्राप्त करने के लिए। और ये एन माइनस वन कहाँ से आया? बिकॉज एक कट के बदले आपको कितने पीसेस मिलते हैं। यहाँ पे क्यूब भूल जाइए, कोई टू डी फिगर ही ले लीजिए, कागज का टुकड़ा, उसमें एक कट मार के आप कितने पीस पा जाएंगे? दो पीस पा जाएंगे ना। तो जितने भी पीसेस होते हैं नंबर ऑफ कट आपको उन पीसेस से एक कम मारना पड़ता है, ये बात है। तो एन माइनस वन वहाँ से आया है। तो three times of N minus one बराबर आ जाएगा अठारह, थ्री सिक्स जा छः और एक सात।
तो सात आपके पास एन आ गया। एन का मतलब क्या है? एन कुछ नहीं, एक रेशियो होता है। साइड ऑफ बिगर क्यूब, यानी जिस क्यूब को काटने की बात हो रही है उसको साइड को ऊपर रखिए और उस साइड से डिवाइड कीजिए जो कि जो छोटा क्यूब निकलेगा ना इसको काटने के बाद उसकी साइड होगी, साइड ऑफ स्मॉल क्यूब ये होगा। एन बराबर side of bigger cube divide by side of smaller cube. N की वैल्यू है सात और ये side of bigger cube by side of smaller cube दोनों वैसा के वैसे का वैसा लिख देंगे बिकॉज दोनों में से एक भी चीज़ नहीं पता है हमको फिलहाल। अब इसमें एक नियम और लगाना पड़ेगा। जब आप क्यूब के बदले क्यूब ही निकाल रहे हैं तो कर क्या रहे हैं आप? एक थ्री डी फिगर को काट पीट के दूसरा बना रहे हैं, तो कौन सा मेथड लगता है इसमें? Volume of conservation method. Volume conservation method, जिसमें बड़े क्यूब का वॉल्यूम बराबर हो जाता है volume of each smaller cube into N. Total volume कैसे पता चलेगा? हर एक छोटे क्यूब का वॉल्यूम कितना है और ऐसे ऐसे कितने छोटे क्यूब हैं, ये कितने छोटे क्यूब हैं यही तो आपको बताना है। इसके बाद हम थोड़ी स्पेस बनाते हैं। अगर बड़े क्यूब की साइड को हम ए मान लें, ये जो सेवन है वो ए वर्सेस स्मॉल ए है, बड़ी साइड बटे में छोटी साइड, ये ए क्यूब होगा, हर एक छोटे क्यूब का वॉल्यूम छोटा ए क्यूब होगा इंटू एन। अगर हम ए क्यूब को यहाँ ले आएँ तो ए क्यूब बटे में ए क्यूब बराबर एन होगा। इसे हम ये भी लिख सकते हैं स्मॉल ए बटे में कैपिटल ए का होल क्यूब। अब स्मॉल ए बटे में कैपिटल ए आपके पास डायरेक्टली है, ये सेवन है तो सेवन का क्यूब कर देंगे, तीन सौ तिरालीस आ जाएगा, इतने ही आपके क्यूब बन जाएंगे। ऑप्शन बी। तो पहले इसमें हमने नंबर ऑफ कट का फॉर्मूला लगाया three times of N minus one, उसके बाद वॉल्यूम कंजर्वेशन लगाया, आपके पास नंबर ऑफ कट थे इस वजह से ये किया, और उसके बाद हमें ये भी पता है कि हम क्यूब के बदले क्यूब बना रहे हैं, मतलब एक थ्री डी फिगर से दूसरे छोटे छोटे थ्री डी फिगर निकाल रहे हैं, तो वॉल्यूम कंजर्व करा दिया। इसके बाद आ जाते हैं कोडिंग एंड डिकोडिंग के सवाल पे। अगर ब्लैक को इस तरीके से लिखते हैं तो वाइट को किस तरीके से लिखेंगे, तो पैटर्न समझ लेते हैं पहले। बी से सी बना दिया तो डब्ल्यू से एक्स बना देंगे, ठीक अगले वाला लेटर। तो शुरुआत आपको एक्स से करनी है, ऑप्शन बी और ऑप्शन डी आप हटा देंगे बिकॉज आपकी शुरुआत इन दोनों में एक्स से नहीं हुई है। इसके बाद एल का मतलब वैसे न्यूमेरिकली होता है बारह, लेकिन यहाँ पे है चौदह, मतलब दो बढ़ा के लिखा है। तो एच का मतलब वैसे तो आठ होता है, दो बढ़ा के लिखेंगे तो दस आएगा, तो एक्स के बाद टेन चाहिए आपको, और वो सिर्फ यहीं पे मिला है। इस ऑप्शन ए को टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। बाकी आप आगे भी सॉल्व करके देख सकते हैं, यही ऑप्शन मैच करेगा।
अगला सवाल फिर से देखिए कोडिंग एंड डिकोडिंग का। अगर बैग का मतलब ये है, गॉड का मतलब ये है, तो बेल का मतलब क्या होगा? बी का न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट दो होता है, ई का पाँच और जी का सात। इन तीनों को जोड़ देंगे तो सात पाँच बारह दो चौदह। मतलब कुछ नहीं करना है, जो भी अल्फ़ाबेट है सबके न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट को जोड़ देना है। बेल, बी का मतलब दो, ई का मतलब पाँच, एल का मतलब बारह बारह, बारह का डबल चौबीस, पाँच उनतीस, दो इकतीस, ऑप्शन सी। कोई पर्सन है वो सबसे पहले नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में जाना चालू करता है, जहाँ से भी उसने अपनी जर्नी स्टार्ट करी है वहाँ से। मान लीजिए इसी पॉइंट से उसने अपनी जर्नी स्टार्ट करी, नॉर्थ ईस्ट, जो डायरेक्शन नॉर्थ और ईस्ट के बीच में पड़ेगी, यानी ये वाली। After walking 500 metre towards that direction, यहाँ से वो 500 मीटर गया, इतना डिस्टेंस मान लिया 500 मीटर, इसके बाद रुक गया। ही टर्न्स टुवर्ड साउथ, इस पॉइंट से साउथ कहाँ पे पड़ेगा? ठीक नीचे, यानी ये कितना डिस्टेंस चलेगा? 400। ये रहा 400। अब 400 मैंने यहीं क्यों बनाया, इसको थोड़ा ऊपर या फिर नीचे मैं क्यों नहीं लेके गया, इसका रीज़न है। अगर हम इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर दें ऐसे तो ये राइट एंगल ट्राइंगल बन जाएगा, और हमें उसमें ये पता है कि तीन चार पाँच ये ट्रिपलेट काम करता है वहाँ पे। अगर हम 400 की बात करें तो ये चार का सौ गुना है, ये जो 500 है ये पाँच का सौ गुना है, तो ये जो डिस्टेंस होगा ना ये तीन का सौ गुना होगा, 300 मीटर होगा। तभी मैंने इस पॉइंट को यहाँ पे शिफ्ट किया है। Where will he reach at the end, आखिरी में वो कहाँ पहुँचेगा? ये है इनिशियल पॉइंट और ये है फाइनल पॉइंट। इन दोनों के बीच में गैप तो हम लोगों ने देख ही लिया है, 300 मीटर का है। और इस पॉइंट के हिसाब से ये वाला पॉइंट कौन सी डायरेक्शन में है, तो एग्जैक्ट राइट में है, और एग्जैक्ट वा-, राइट वाली डायरेक्शन क्या कहलाती है? ईस्ट। तो 300 metre east, 300 metre east from the starting point, option C. अपने बेटे की तस्वीर को इंगित करते हुए एक पुरुष ने एक औरत से कहा। तीन लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, ये पुरुष है, ये वो औरत है, और बीच में एक बेटे की तस्वीर है। ये जो बेटे की तस्वीर है ये किसके बेटे की तस्वीर है? तो इस पुरुष के बेटे की तस्वीर है। और ये बात किससे कर रहे हैं? ये जो साहब हैं ये इस औरत से बात कर रहे हैं। क्या कहा जा रहा है स्टेटमेंट में? उसकी माँ तुम्हारी माँ की इकलौती पुत्री हैं। तो स्टेटमेंट ब्रेक करिए, तुम्हारी माँ की इकलौती पुत्री। अगर ये बात आप किसी महिला से कर रहे हैं तो आप किसको रिफर करना चाह रहे हैं?
अगर हम ये बोलते तुम्हारी माँ की पुत्री, तो या तो हम उस महिला की डायरेक्ट बात कर रहे होते सीधे सीधे, या फिर उसकी बहन को रिफर कर रहे होते। लेकिन ये जो कीवर्ड है इकलौती, इससे हमें ये पता चलता है कि वो जो महिला की माँ है उसकी सिर्फ एक ही पुत्री है जो कि आपके सामने खड़ी है, यानी हम उस औरत की ही बात कर रहे हैं। तो तुम्हारी माँ की इकलौती पुत्री यानी स्वयं तुम, उसकी माँ तुम्हारी माँ की इकलौती पुत्री है यानी उसकी माँ तुम हो। और हमें ये पता है कि ये, ये जो बेटा है इस पुरुष का है, तो आप अपने बेटे की ओर इशारा कर रहे हैं और किसी से कह रहे हैं कि उसकी माँ तुम हो, यानी आप अपनी पत्नी की बात कर रहे हैं। बताइए कि औरत उस पुरुष से कैसे संबंधित है, तो वो पत्नी है उसकी, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन भी कोडिंग एंड डिकोडिंग से है। 48 प्लस 35 का मतलब 40 है, होता तो बिल्कुल भी नहीं है, दोनों का एडिशन आपको 83 देता है, लेकिन ये 40 कैसे हुआ पता तो लगाना पड़ेगा, तभी क्वेश्चन सॉल्व होगा। ये 3 5 8 है और 4 8 12 है, अगर 12 8 हम जोड़ दें तो 20 है, उसका डबल करें तो 40 है। तो कुछ नहीं करना, सम ऑफ डिजिट करना है और सम ऑफ डिजिट को भी आपस में जोड़ना है और उसके बाद डबल करना है। यहाँ पे वो काम करके देखते हैं, 2 3 5 और 3 4 7, 5 7 12, 12 का डबल 24, लॉजिक फॉलो हो गया। ये 15 है तो 1 5 6 और ये 2 5 7, 6 7 13, डबल किया तो 26, फॉलो हो गया। तो इधर भी पक्का फॉलो होगा। 1 4 5 और 2 1 3, 5 3 8, डबल कीजिएगा तो 16, ऑप्शन सी। एक बिजनेस कॉन्फ्रेंस में 10 व्यक्तियों ने पार्टिसिपेट करा और हर व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से सिर्फ एक बार हाथ मिलाता है। नंबर ऑफ हैंडशेक गिन लीजिए। तो नंबर ऑफ चीज़ें, जैसे हाथ कितनी बार मिलाए गए, कितने नंबर ऑफ मैचेस खेले गए, या फिर ऐसी कोई भी सिचुएशन जिसमें हर टीम किसी दूसरे से सिर्फ एक बार इंटरेक्ट करे, तो इन सब चीज़ों का फॉर्मूला होता है एन सी टू। एन का मतलब जितने लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं और C two. C two solve करने का तरीका देखिए, सी के बाद 2 है ना, तो हमें मल्टीप्लिकेशन में 2 नंबर चाहिए, एक तो 10 और उससे एक कम 9। ये ऊपर लिखेंगे, नीचे क्या लिखेंगे, एक से चालू करेंगे और उसके बाद ये देखेंगे ये क्या है, तो यहाँ पे सिर्फ 2 चीज़ें होनी चाहिए, एक के बाद अगला लेंगे 2, टू फाइव ज़ा फाइव नाइन ज़ा forty five, option B. In a row of forty students, 40 लोग हैं उस पर्टिकुलर लाइन में, रमेश की रैंक आपको 18 पता है बाएं से, तो अगर मान लीजिए रो यहाँ से शुरू हो रही है तो बाएं से 18वीं रैंक का मतलब ये है, ये रमेश हैं, इसका मतलब इनके पीछे सत्रह स्टूडेंट होंगे। इसी तरीके से एक दिनेश है जिनकी रैंक आपको सोलहवीं पता है राइट से, तो मान लीजिए राइट से रैंक यहाँ से गिन रहे हैं, ये हो गए दिनेश, इनकी रैंक सोलह है यानी इनके पीछे पंद्रह स्टूडेंट हैं। इन दोनों के बीच में कितने आ जाएंगे बता दीजिए। और इस पूरी रो में आपको चालीस स्टूडेंट पता हैं, तो इन दोनों के बीच में कितने होंगे चलिए गिन लेते हैं, आसान तो है। ये हैं टोटल सत्रह और एक अठारह स्टूडेंट, और ये हैं सॉरी पंद्रह और एक सोलह स्टूडेंट, अठारह और सोलह चौंतीस हुए, अठारह सोलह कितने हुए चौंतीस हुए, जबकि पूरी लाइन में चालीस स्टूडेंट हैं, तो जो बाकी के छः हैं ना वो इन्हीं दोनों के बीच में तो आए होंगे, तो कितने आए होंगे छः, option C. If 29 is the remainder obtained when a number is divided by 32, किसी नंबर को 32 से काटा फिर भी 29 बच गया, तो अगर वो नंबर 32 होता तो 32 से पूरा कट जाता, कुछ भी ना बचता। वो नंबर पक्का इस 32 से कितना ज़्यादा रहा होगा, 29 ज़्यादा रहा होगा, तभी तो ये 29 पूरा बच गया है और ये पूरा कट गया है। आप चाहें तो 32 मत अज्यूम कीजिए, 32 का डबल ट्रिपल हज़ार गुना कुछ भी अज्यूम करिए, लेकिन सिंपलेस्ट अज्यूम करेंगे तो सवाल जल्दी हो जाएगा। ऐसे समझिए 32 होता तो एक बार में कट जाता, कुछ भी ना बचता, तो 32 से 29 ज़्यादा होगा, 32 29 कितना हुआ इकसठ, वो नंबर पक्का इकसठ रहा होगा। What will be the remainder if the same number is divided by eight? Same number यानी कि जो इकसठ हमें नंबर मिला है उसको अगर आठ से काटेगा तो कितना बचेगा, आठ सत्ते छप्पन, पूरा कट गया, पाँच रिमाइंडर बच गया, पाँच, option B. Sakshi gave twenty percent of his deposited stamps to Jyoti. Sakshi ने जितने भी स्टाम्प जमा करके रखे थे अपने पास उसका बीस परसेंट ज्योति को दे दिया। तो एक बात बताइए उसके पास कितना रह गया, अस्सी परसेंट। मान लीजिए एक्स था, एक्स का हमें अस्सी परसेंट करना है तो एक्स को हमें किससे गुणा करना है, सीधे से ये पता होना चाहिए आपको। अस्सी परसेंट का मतलब चार बटे पाँच, तो चार बटे पाँच से गुणा कर दिया तो ज्योति को देने के बाद उसके पास इतने स्टाम्प बचे हैं। अब ये जो इतने बचे हैं उनका क्या हुआ, and fifteen percent of those stamps to Aruna, लेकिन ये जो बचे हैं उसका पंद्रह परसेंट नहीं, जो टोटल थे उसी का पंद्रह परसेंट। तो बीस ज्योति को दे दिए, पंद्रह अरुणा को दे दिए, यानी पैंतीस दान कर दिए। टोटल हंड्रेड परसेंट शुरू में कोई भी चीज़ होती है, पैंतीस परसेंट दे दी गई यानी पैंसठ परसेंट बच गई। सवाल के हिसाब से कितनी बच गई, if she has five twenty stamps at present, पाँच सौ बीस बच गई, तो पैंसठ परसेंट का मतलब पाँच सौ बीस है। पूछा क्या है, how many stamps did she have at the beginning, शुरू में कितने थे, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू बता दीजिए।
Five twenty into hundred by sixty five. तेरह से काटते हैं, पाँच बार में गया, तेरह चौके बावन और एक ज़ीरो, फाइव एट जा, आठ गुणे में सौ, आठ सौ स्टाम्प थे शुरू में। Option C. If thousand rupees is divided into A and B in the ratio this, इस अनुपात में एक हज़ार रुपये बांट दिए, how much amount will A get, A को कितने मिले? इस रेशियो का मतलब ज़रा समझाइए। अगर ए को तीन रुपये मिलते हैं तभी बी को दो रुपये मिलते हैं, यानी टोटल तीन और दो पाँच रुपये बंटते हैं। लेकिन यहाँ पे टोटल तो हज़ार रुपये बटे हैं ना, तो पाँच से हज़ार कैसे पहुँच सकते हैं आप? गुणे में दो सौ करके, दो सौ पंजे हज़ार। हमें ए का हिस्सा बताना है जो कि हमारे हिसाब से तीन है, तो तीन का दो सौ गुना ही तो होगा, दो सौ तिहाई छः सौ। Option C. The smallest number which should be added to two twenty five, दो सौ पच्चीस में सबसे छोटा नंबर कौन सा आप जोड़ेंगे ताकि जो नतीजा आए 225 में ये चीज़ जोड़ने के बाद जो नया नंबर आए वो परफेक्ट स्क्वायर हो जाए, यानी उसका स्क्वायर रूट भी सॉल्व हो जाए और किसी चीज़ का स्क्वायर करें तो वो नंबर प्राप्त होना चाहिए। तो ऑप्शन से खेलते हैं इसमें, 21 अगर आप जोड़ दें तो 246 आएगा, जो कि हमें पता है किसी का स्क्वायर नहीं है, हटाइए। 31 अगर जोड़ दें तो 256 आता है, जो कि 16 का स्क्वायर है, बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी। बाकी आप 11 जोड़िए, नहीं मिलेगा कुछ। उसके बाद में 17 जोड़िए 242, फिर नहीं मिलेगा कुछ। नहीं मिलेगा का मतलब ये है कि हमारी कंडीशन फुलफिल नहीं होगी, हमें परफेक्ट स्क्वायर नंबर चाहिए था। The average of 30 results is 20। यहाँ पे नंबर लिखते हैं कि कितने नंबर के रिजल्ट की बात हमें करनी है, तो 30 नंबर के रिजल्ट की बात करनी है। उनका एवरेज, यानी यहाँ पे लिखते हैं वैल्यू, उनका एवरेज 20 है। And the average of other 20 result, सबकी बार नंबर 20 है, इज 30, अब की बार रिजल्ट 30 है। What is the average of all the result, ये 30 20 50 नंबर का रिजल्ट बताइए क्या होगा। तो आसान है, वेटेड एवरेज से करेंगे तो कैलकुलेशन इसमें कम लगेगी। इनकी बात करते हैं, नंबर आपके पास 30 है और हर एक की वैल्यू 20 है, तो टोटल वैल्यू डायरेक्ट निकाल सकते हैं 30 गुणे में 20। लेकिन क्यों करें जब हम जानते हैं कि वेटेड एवरेज के हिसाब से हम नंबर का रेशियो ले सकते हैं, दस तिहाई तीस, दस दूनी बीस। अब हम 20 गुणे में 30 नहीं, 20 गुणे में 3 करेंगे, इसीलिए वेटेड एवरेज यूज़ करते हैं। बाकी तो आप ऐसे भी कर सकते थे। ऐसे ही 30 गुणे में 20, सॉरी 30 गुणे में 20 नहीं 2, वेटेड एवरेज से काट चुके हैं 20 को। और डिवाइड किससे करते हैं, रेशियो के सम से, 3 और 2 5 से। बीस तिहाई साठ, तीस दूनी साठ, डबल किया तो एक सौ बीस बटे में पाँच यानी चौबीस, option A.
If money doubles at the rate of simple interest in five years, पाँच साल में पैसा डबल, यानी अगर आपने सौ रुपये किसी से उधार लिए हैं तो पाँच साल बाद आपको ब्याज सहित डबल यानी दो सौ रुपये देने पड़ेंगे। तो मान लीजिए मनी है सौ रुपये, डबल होने का मतलब दो सौ रुपये बन जाती है, यानी सौ रुपये उसमें एक्स्ट्रा जुड़ जाते हैं। सिंपल इंटरेस्ट में हम यही देखते हैं हमेशा कि कितना एक्स्ट्रा जुड़ा, सौ रुपये एक्स्ट्रा जुड़ा, लेकिन ये कब जुड़ा? जब सौ रुपये पे जो कि आपका ओरिजिनल प्रिंसिपल है उसमें आपने आर परसेंट लगाया पाँच साल के लिए, तब जाके सौ रुपये एक्स्ट्रा मिले। ये भी एक्स्ट्रा मिले, ये भी एक्स्ट्रा मिले, इस वजह से दोनों बराबर। सौ से सौ कट गया, यहाँ पे वन आ गया, परसेंटेज का साइन हटा तो सौ नीचे गया, गुणे में पाँच, फाइव ट्वेंटी ज़ा, बीस उधर गया तो बीस इक्कम बीस, ट्वेंटी परसेंट यानी कि option A. The cost price of an article is forty percent of its selling price. ये कॉस्ट प्राइस है और ये सेलिंग प्राइस है। जितना भी सेलिंग प्राइस होता है, मान लीजिए सौ रुपये, कॉस्ट प्राइस यानी लागत मूल्य उसका चालीस परसेंट होता है। सौ का चालीस परसेंट लेंगे तो चालीस ही आएगा। इसका मतलब अगर आप किसी आर्टिकल को सौ रुपये में बेच रहे हैं तो आप खरीदे कितने में थे? चालीस में ही। ये यहाँ पे बात है। Accordingly its selling price it what percent of its cost price. Selling price यानी ये चीज़ इसका कितना परसेंट है, तो ये चीज़ इसका कितना परसेंट है ये कैसे निकलता है? जिस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं उसको ऊपर लिखिए सेलिंग प्राइस को, जिसके रेफरेंस में बात कर रहे हैं उसको नीचे लिखिए कॉस्ट प्राइस को, और गुणे में सौ कर दीजिए बिकॉज आपको परसेंटेज में वैल्यू चाहिए। जीरो से जीरो कटा, टू टू ज़ा टू फाइव ज़ा फाइव ट्वेंटी ज़ा, यहाँ पे थोड़ी mistake, hundred by forty into hundred, two fifty ज़ा, सॉरी पचास पंजे ढाई सौ percent, option D. A train crosses a fifty metre long platform, ये प्लेटफॉर्म है जिसकी लंबाई पचास है, चौदह सेकंड में पार कर लेती है। तो ये बताइए केस कौन सा लगेगा? केस का मतलब जब ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म को पार करती है तो पार करते टाइम वो कितनी दूरी तय करती है? वो अपनी दूरी तो तय करती ही है। मान लीजिए ट्रेन की लंबाई एल, लेकिन जो प्लेटफॉर्म की लंबाई है वो उसको भी कवर करेगी, यानी पचास ज़्यादा। तो ये टोटल डिस्टेंस हुआ उस केस का, केस वन। और टाइम हमारे पास चौदह है, तो यहाँ पे स्पीड बताइए, स्पीड बराबर डिस्टेंस बटे में टाइम यानी L plus fifty by fourteen, ये हुआ। एक दूसरा केस देखिए, It also crosses a man standing on a platform in ten second. उसी प्लेटफॉर्म पे एक आदमी खड़ा हुआ था। अगर हम ये बात करें सिर्फ उस आदमी को क्रॉस करने की तो वो दस सेकेंड में पार कर गई। अब यहाँ पे चाहे दिया हो या ना दिया हो, अपने मन से आपको ये लॉजिक लगाना है कि स्पीड सेम रही होगी। इमेजिन करिए सिचुएशन कि ये प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे बंदा खड़ा है, ट्रेन आई, पहले इसको पार की, फिर पूरा प्लेटफॉर्म पार कर गई। दस सेकंड में इसको पार की, बाकी के चार सेकंड में निकल गई पूरी। तो ये हुआ है। और इस बीच ट्रेन ने अपनी स्पीड चेंज नहीं करी है, यानी यहाँ भी वही स्पीड होगी। लेकिन यहाँ पे केस कौन सा बनेगा, जब भी कोई ट्रेन किसी आदमी या फिर किसी मवेशी या फिर किसी भी ऐसे ऑब्जेक्ट को पार करे जिसकी लेंथ हम नेग्लिजिबल ले लें ट्रेन के कंपैरिजन में, जैसे आदमी की मोटाई जो होती है मैक्सिमम क्या हो सकती है, ज़्यादा से ज़्यादा एक दो मीटर, और ट्रेन की लंबाई ऑन एन एवरेज ढाई सौ मीटर, तो ढाई सौ के हिसाब से दो नेग्लिजिबल ही तो है, इग्नोर किया जा सकता है। तो यहाँ पे हम ये मान के चलेंगे कि ट्रेन सिर्फ अपनी लंबाई चली है, यानी एल डिस्टेंस हो गया इस केस का, और इस केस का टाइम है टेन। इन दोनों इक्वेशन में बात करें तो एल एच एस सेम है, आर एच एस इक्वेट की जा सकती है। L plus fifty by fourteen बराबर L by ten, two five ज़ा टू सेवन ज़ा, फाइव एल सेवन एल दोनों के बीच में गैप टू एल, पचास पचम दो सौ पचास, दो सौ पचास का आधा यानी एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस मीटर लंबी वो ट्रेन है। स्पीड निकालना है, दो तरीके हैं, या तो यहाँ पे एल की वैल्यू पुट कर दीजिए या फिर यहाँ पे हम दूसरी में पुट करते हैं, वहाँ पे ज़्यादा आसान है। एल बाई टेन यानी एक सौ पच्चीस बटे में दस, ये मीटर पर सेकंड में स्पीड आ चुकी है। किलोमीटर पर आवर के लिए क्या करते हैं, जितनी भी स्पीड आपको मीटर पर सेकंड में पता है उसका अठारह बटे पाँच लेते हैं, बड़े फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई करते हैं। मान लीजिए यही स्पीड हमें किलोमीटर पर आवर में दे रखी होती है और हमें इसे कन्वर्ट करना होता मीटर पर सेकंड में, तो पाँच बटे अठारह करते। फिलहाल करेंगे अठारह बटे में पाँच, फाइव ट्वेंटी फाइव ज़ा, फाइव फाइव ज़ा, फाइव टू ज़ा, टू नाइन ज़ा, पाँच निम्मे पैंतालीस kilometre per hour. Option D. Find the smallest number which when divided by these numbers leaving the remainder twenty one in each case. इन सबसे काटिएगा तो इक्कीस बच जाएगा, लेकिन अगर हम उसी नंबर में इक्कीस जोड़ दें तो पूरा कट जाएगा। अच्छा ये बताइए, ऐसा नंबर जो कि इन सबसे कट जाए वो क्या होता है? एलसीएम। ये पता होना चाहिए। अगर ऐसा बोला जाए कि ऐसा नंबर जो इन सबसे कट जाए तो वो एलसीएम, और ऐसा नंबर जो इन सबको काट दे वो एचसीएफ। फिलहाल निकालेंगे एलसीएम।
तो सत्ताईस प्राइम फैक्टर के थ्रू इसको करेंगे, तीन का क्यूब बयालीस, चौदह गुणे में तीन यानी दो सत्ते चौदह गुणे में तीन, तिरसठ, नाइन सेवन ज़ा थ्री स्क्वायर इंटू सेवन, चौरासी, ट्वेल्व सेवन ज़ा three into four into seven, three into two square into seven. अब एलसीएम अगर निकालना हो तो प्राइम फैक्टर जो मैक्सिमम वाले हैं वो उठा लिए जाते हैं सीधे। अगर इसी केस में हमें एचसीएफ चाहिए होता तो क्या करते, मिनिमम चीज़ें उठाते, यहाँ पे मैक्सिमम उठाएंगे। दो की मैक्सिमम पावर क्या है, दो उठा लीजिए, टू का स्क्वायर, तीन की मैक्सिमम तीन, थ्री का क्यूब, पाँच है नहीं, सेवन की मैक्सिमम कोई है नहीं तो सेवन सीधे। ये रहा वो नंबर, चार इंटू सत्ताईस इंटू सात, सत्ताईस चौके एक सौ आठ गुणे में सात, सौ गुणे में सात सात सौ, सात अट्ठे छप्पन, सेवन फिफ्टी सिक्स वो नंबर है जो कि इन सबसे कट जाएगा, लेकिन हमें तो वो नंबर चाहिए जो कि कटे ना, इक्कीस हमें रिमाइंडर पकड़ाए। और ऐसा तभी हो सकता है जब ये संख्या इक्कीस ज़्यादा हो, बिकॉज ये तो पूरा कट ही जाना है, इक्कीस बच जाना है। तो वो नंबर होगा सात सौ छप्पन प्लस इक्कीस यानी सात सौ सतहत्तर, triple seven, option B. The three sides of a triangle are this, what will be the area of the inner circle of that triangle. इस ट्राइंगल के अंदर जो सर्कल बनेगा ना, इसका एरिया बता दीजिए क्या होगा। तो सबसे पहले अगर सर्कल, कोई भी सर्कल हो, ट्राइंगल के अंदर बने, बाहर बने या फिर कहीं ना बने, एरिया निकालना है तो रेडियस चाहिए होगी कि नहीं, इस रेडियस में हम लोग इंटरेस्टेड हैं फिलहाल। तो अगर हम इनर सर्कल की स्पेसिफिकली बात करें तो इनर सर्कल की रेडियस का फॉर्मूला होता है आर इन बराबर डेल्टा बाई एस, जहाँ पे डेल्टा का मतलब इस ट्राइंगल का एरिया, डेल्टा क्या है इस ट्राइंगल का एरिया, और एस क्या है इसी ट्राइंगल का सेमी पेरीमीटर, यानी तीनों साइड को जोड़ के आधा कर दो बस। अगर यहीं पे सरकम सर्कल की बात करते कि ये सर्कल अंदर ना हो के बाहर हो, तब आर सरकमफ्रेंस, सरकम सर्कल की रेडियस हो जाती A B C into A B C divide by four into delta. फिलहाल हम इसका यूज करेंगे। एरिया कैसे निकलता है? हीरोन्स फॉर्मूला से, जिसके हिसाब से S times of under root के अंदर पूरा S minus A into S minus B into S minus C ये होता है। एस का मतलब सेमी पेरीमीटर, पहले वही निकाल लीजिए। दस बारह बाईस चौदह छब्बीस, सॉरी छत्तीस, छत्तीस का आधा कीजिएगा तो अठारह, एस का मतलब है अठारह, एस माइनस ए, ए मतलब ये दस, तो अठारह में से दस गया आठ, अठारह में से बारह गया तो छः, अठारह में से चौदह गया तो चार। अब इसको सॉल्व करने मत बैठिएगा, इसको स्मार्ट तरीके से हम बाहर निकालते हैं पहले। अठारह क्या होता है, nine into two into eight वैसे ही लिखिए, इसका रीज़न है अभी पता चलेगा। छः होता है दो इंटू तीन, और ये चार भी वैसे लिखिए, अभी आपको पता चलेगा। ये नाइन, ये सिक्सटीन, ये फोर, ये टू, ये थ्री। अब ये बताइए कौन कौन इनमें से बाहर आ सकता है? जो परफेक्ट स्क्वायर है वही तो बाहर आएंगे ना। जैसे ये नौ, इसका स्क्वायर रूट होता है तीन, तो आया बाहर। ये सोलह, इसका स्क्वायर रूट चार, आ गया बाहर। ये चार, इसका स्क्वायर रूट दो, तो ये भी आ गया बाहर। लेकिन ये दो तिहाई छः जो है ना, इसका तो कोई स्क्वायर रूट होता नहीं है, अगर होगा तो पॉइंट में होगा, तो पड़ा रहने दीजिए इसको अंदर। तीन चौक बारह दूनी चौबीस रूट सिक्स, ये हो जाएगा। ये हमारा एरिया है। और हमने सेमी पेरीमीटर तो अठारह निकाला ही है ना। डेल्टा बाई एस का मतलब एरिया ऊपर, सेमी पेरीमीटर नीचे। फोर थ्री एट जा, थ्री सिक्स जा, लेकिन तीन से क्यों काटें जब छः से काट सकते हैं। छः चौके चौबीस, छः तिहाई अठारह, four root six by three ये आ रहा है। ये हमारी इनर रेडियस है। अब एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. पाई मतलब बाईस बटे सात, इसका square four root six by three, इसका स्क्वायर बाईस बटे में सात, चार का स्क्वायर सोलह, रूट सिक्स का सिक्स और तीन का स्क्वायर नौ, ये हो गया है। चलिए तीन से इसको काट के देखते हैं। तीन तिरिक नौ, तीन दूनी छः, बाकी और कुछ कटेगा नहीं, आप टेंशन मत लीजिए। सोलह का डबल बत्तीस गुणे में बाईस यानी चौंसठ गुणे में ग्यारह बटे में इक्कीस, छः चार, ये है सात सौ चार बटे में इक्कीस। इक्कीस से इसको काटिए सात सौ चार को, इक्कीस तिहाई तिरसठ, अगेन इक्कीस तिहाई तिरसठ और ये ग्यारह, ऐसे उठाते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन, तो तैंतीस सही ग्यारह बटे में इक्कीस, तैंतीस सही ग्यारह बटे में इक्कीस, यानी कि ये ऑप्शन सी।